Hello my dear students, welcome to my channel. इस वीडियो में हम grade8 रैशनल नंबर के सम सॉल्व कर रहे हैं। चलिए देखते हैं कैसे सॉल्व करते हैं ये sums. Simplify eight upon minus fifteen plus four upon minus three. तो जब भी इस तरीके के सम्स आए तो मैंने फोर स्टेप्स ऑफ चेकिंग लिखा है, वो आप अपने माइंड में रखिए और माइंड में बोलते जाइए और चेक करते जाइए। तो सबसे पहला पॉइंट है आर डिनोमिनेटर्स पॉजिटिव। तो डिनोमिनेटर जो है हमारे पॉजिटिव है नहीं है, तो क्या करेंगे, जो माइनस साइन डिनोमिनेटर में है उसको हम न्यूमरेटर में लिख देंगे। सिंपल है, उनको न्यूमरेटर में ट्रांसफ़र कर देना है। अब ये आप स्टेप्स देख लीजिए, मैं नीचे स्क्रॉल कर रही हूँ, सम्स के साथ ये स्टेप्स आपको समझाती जाऊँगी, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो है मैंने आपको चेक करना है, फर्स्ट पॉइंट न्यूमरेटर्स पॉजिटिव नहीं है, सॉरी डिनोमिनेटर्स पॉजिटिव नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हम न्यूमरेटर में जो साइन है डिनोमिनेटर की वो ट्रांसफ़र कर देंगे। नेक्स्ट स्टेप हमारा है कि denominators are same numbers, no they are different, 15 and 3. So if denominator numbers are different, we have to find their LCM. So this is the method to find the LCM. So 15 और 3 लिखा और उसके मिनिमम मल्टीपल से उनको डिवाइड करना शुरू किया। तो 3 फाइव ज़ा 15 एंड 3 वन ज़ा 3। नेक्स्ट स्टेप में 5 वन ज़ा 5। तो यहाँ पे मल्टीपल क्या आया, 3 एंड 5। सो 3 एंड 5 का एलसीएम क्या निकला, 15। थर्ड स्टेप है हमारा convert the given fraction with into its common denominator. तो क्वेश्चन में जो हमको फ्रैक्शन दिया है उसका कॉमन डिनोमिनेटर जो एलसीएम आया वो लेके उसको कन्वर्ट करना है। तो कैसे करना है, माइनस एट बाई फिफ्टीन क्वेश्चन में है, डिनोमिनेटर हमारा आया 15, तो लिखा 15 यहाँ पर। How many fifteen ज़ा फिफ्टीन, फिफ्टीन वन ज़ा फिफ्टीन, तो मल्टीप्लाई करेंगे न्यूमरेटर को भी 1 से, तो हो जाएगा माइनस एट अपॉन फिफ्टीन। नेक्स्ट हम देखेंगे तो नेक्स्ट कैसे होगा, माइनस फोर अपॉन थ्री, माइनस फोर अपॉन थ्री है, डिनोमिनेटर हमारा क्या आया 15, तो how many three ज़ा फिफ्टीन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन। तो ये 5 जो है न्यूमरेटर में भी मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, सो माइनस ट्वेंटी अपॉन फिफ्टीन। तो इस मेथड से हमने क्या किया, डिनोमिनेटर्स को सेम कर दिया, और जब डिनोमिनेटर सेम है तो हम न्यूमरेटर्स को ऐड या सब्सट्रैक्ट जो भी करना है वो कर सकते हैं इजीली। तो बस वही करना है। तो पहले हम क्वेश्चन लिखेंगे माइनस एट अपॉन फिफ्टीन, सॉरी यहाँ पे मैंने क्वेश्चन नहीं लिखा है, डायरेक्टली मैंने उनका कन्वर्टेड टर्म्स लिख दिए हैं। तो यहाँ पे कन्वर्टेड टर्म्स हैं हमारे माइनस एट अपॉन फिफ्टीन प्लस माइनस ट्वेंटी अपॉन फिफ्टीन।
तो जनरली यहाँ पे पहले जो क्वेश्चन दिया है वो लिखना होता है, उसके बाद ये स्टेप आता है। अब 15 कॉमन है तो 15 कॉमन लिख दिया, माइनस एट प्लस, अब प्लस माइनस जब दो साइन आए ना तो हमको हमेशा याद रखना है कि नेगेटिव नंबर्स को हमें ब्रैकेट में डाल देना है, ब्रैकेट में माइनस ट्वेंटी। अब बोर्ड मास रूल याद रखना है, सबसे पहले हमें ब्रैकेट सॉल्व करना है। तो प्लस को हम मल्टीप्लाई करेंगे ये माइनस साइन से, तो क्या हो जाएगा प्लस मल्टीप्लाइड बाय माइनस, तो क्या होगा माइनस, तो इसलिए क्या आया माइनस एट माइनस ट्वेंटी। अब माइनस और माइनस नंबर है तो क्या करना है, करना है ऐड, माइनस माइनस होगा ऐड, तो twenty plus eight is twenty eight. Sign कौन सा लगेगा, बड़े नंबर का, बड़ा नंबर क्या है ट्वेंटी, उसका साइन क्या है माइनस, तो minus twenty eight upon fifteen. So what we get the answer is minus twenty eight upon fifteen. तो फाइनल आंसर को इस तरह से बॉक्स में लिखिए। नेक्स्ट है जो हमको फ्रैक्शन हमने कन्वर्ट किए हैं उसको भी इस तरीके से बॉक्स में लिख दीजिए ताकि रिप्रेजेंटेशन अच्छा लगे और आपको मिस्टेक्स ना हो आपकी। तो इस तरीके से ही ये रिप्रेजेंट करने हैं, सम्स सॉल्व करने हैं। ये स्टेप्स आपको लिखने नहीं हैं, माइंड में याद रखने हैं। I hope आपको ये इजी से समझ में आया होगा और कैसे सॉल्व करना है स्टेप बाय स्टेप क्लियर हो गया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो समझ में आता है तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you and thanks for watching.